शहडोल के पुलीस लाइन में पुलीस समस्या निवारर सिविर का आयोजन किया गया जिसमें जैसिंग नगर छेत्र के विधायक जैसिंग मरावी बताओर मुख्य अतिथी मौजूद रहे पुलीस अधिक्षक अवधेश गोस्वामी द्वारा आयोजी सिविर में पुलीस से जुड़ी विभिन समस्याओं का समधान किया गया विधायक जैसिंग मरावी ने कहा कि पुलीस का संपूर्ण जीवन लोगों के हिफाज़त के लिए समर्पित रहता है हमारे जीवन को सुरक्षा एवं सहायता प्रदान करने के लिए एहम भूमी का निभाती है इस दोरान पुलीस लाइन में बीते कई वरसों से सडक का अभाव बना रहा जिसकी मांग पर विधायक निधी और खनिजमत से 62 लाकी लागत से बनने वाले सीसी रोट का पूजन भ किया गया था जिसमें पुलीस कर्मियों का विधिवत स्वास्त परिक्षण किया गया इस दोरान शैडोल कमिशनर राजिव शर्मा कलेक्टर वंदना वैत के अलावा जिले के समस्त थाना प्रभारी और स्डी ओपी मौजूद रहे आधित हॉस्पिटल की तरफ से कैम्प लगाया गया है इसमें क्या है कितने पंजियन हुए और क्या क्या दिला पहले भन्नवाद करूंगा मानी इसके साथ जो पुलीस नाइन गूद में इस कैम्प स्वास्त परिक्षण में आधित हॉस्पिटल को इवाइट किया आज पुलिस लाइन में पुलिस वालों की समस्याओं के निवा निरागरंड के लिए एक कारिक्रम कायोजन किया गया जिसमें इनका भूमी पूजन भी था साथ थी एस्पी साथ की मनसदे की पूरे जिले के चुकी पुलिस कर्मचारी यहां आएंगे तो रूटीन में उनकी शुगर की जाज ब्लड पेशर की जाज और सामाने हैल्थ से कप हो जाए तो इसमें शिग्राम हॉस्पिटल ने अपना पूरा सयोग दिया और हम लगातार पुलिस की किसी भी इस तरीके के कैंप में अपना पूरा सयोग दिते हैं जिससे की पुलिस रोड भूमी पूजन का इसमें क्या कि यह बहुत दिनों से मांग उठ रहे हैं कि हमारे हां रोड और नाली नहीं है किसी रोड नहीं है कि तार्सम में आज हम पर भूम पूजन हुआ और हमने इतहां कि गुलवत्ता अच्छा रहे है कि इस रासी का सड़क में मांग हो रहा है वाहता लाट आज है पुलिस शिकायत ने वारंड शिवर का आज हायोजन किया गया था जिसमें सभी राजपत्रे तदिकारी थाना प्रभारी एवं पुलिस कर्मचारी गणों पस्ते थे उनके दोरह ना केवल अपनी निजी विभागी समस्याओं से अफगत कराया गया बलकि सामों एक जाना की हैं उनके में चारचा हुई और सभी समस्याओं को पत्काल निराकरित किया गया है जो लम्बी जो सामों एक समस्याओं हैं उन पर भी जो है लगातार काम करके कलेक्टर महोदिया एवं कमिशनर साब से चर्चा करके उनके भी हल के रास्टे ने काले जा रहे हैं जैसा कि आप जानते हैं कि पुलिस कर्मचारी अतियंत दबाव में जो है और लंबे ड्यूटी अवर्स बहुत अधिक लंबे होने के कारण कई परकार की शारिरिक मांसिक समस्याओं से जूचते हैं तो पिछले साल भी हमने तीन बड़े शिविर बेवहारी पुलिस लाइन एवम बुढ़ार में कराए थे इस साल भी हमने ये शरंकला शुरू किया है आज पुलिस लाइन में शिविर था जिसमें सभी विशेशक एवम उनकी जाचों के लिए पैथलोजी टीम श्रीराम पुलिस लाइन में लंबे समय से एक मांग चलिया कर रही थी कि सड़क पुलिस लाइन के अंदर सड़क एवम नाली नहीं है जिसकी वज़े से बारिश में और अतियंत असुविदा का सामना कर्मचारियों को करना पड़ता था पुलिस कर्मचारियों की समस्या को मानी विधायक जैसिंग नगर एवम कलेक्टर महोदिया श्रीमती वन्ना वैत के द्वारा समझ कर संवेदना पून संवेदना पून तरीके से इसको डियम फंड के दौरा कराने का परस्ताव पारित कराया गया और 62 लाक रुपे स्विक्रित होके जिसमें प्रात्मिक स्विक्रितियां जारी हो गई है और तीन माह के अंदर पी डबलू डी को इसमें कार करने की एजेंसी बनाया गया है तो आज से जो है वो इस समस्या की निराकरन की तरफ प्रशाशन के दौरे एक कदाम आगे बढ़ाया गया है यह समस्या जन्दी करमचारियों की पूरी होगी इससे उनमें काफी हर्सों लास है